बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मिसेज़ मसूद और आप देख रहे हैं Raja Masood food YouTube channel. आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं जी बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची से जो है वो स्नैक्स की रेसिपी। Low Budget जो है ये स्नैक्स हैं, बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी, स्पेशली जो है वो बच्चों को बहुत पसंद होंगे। टी टाइम में आप ले सकते हैं, मेहमानों को सर्व करें और बच्चों के लंच बॉक्स के लिए तो आइडियल रेसिपी है। बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची से हैं। तो रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो पूरी देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारी हर आने वाली जो है वो नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिल के बनाते हैं और देखते हैं कि ये मज़ेदार से क्रिस्पी से जो है वो ब्रेड लॉलीपॉप्स जो है वो हम कैसे बनाएंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले यहाँ पे हमने कुछ जो है वो ब्रेड स्लाइसेस ले लिए हैं। तो यहाँ पे एक कटर मेरे पास जो है वो कुकी कटर है, आप किसी किस्म का भी जो है बोतल का जो है वो ढक्कन या कैप वगैरह जो भी है वो ले सकते हैं और उससे इस तरह आप सेंटर में से ब्रेड के जो है वो निकालें। और इन ब्रेड को हम ज़ाया नहीं करेंगे बल्कि इनके हम ब्रेड क्रम जो है वो बना लेंगे। तो यहाँ हमने फ़्रेश जो है वो ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। तो ब्रेड क्रम बनाकर सेव करने की जो रेसिपी है वो भी हमारे चैनल पर मौजूद है, वो भी ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे हमारे पास हमने पाँच से छः अदद जो है वो आलू बॉयल कर लिए थे, बहुत अच्छी तरह ये बॉयल थे। तो किसी मैशर की मदद से आप इनको ग्रेट भी कर सकते हैं, अच्छी तरह हमने इनको मैश कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून प्याज बारीक कटी हुई, थोड़ी सी हरी मिर्चें, थोड़ा सा हरा पुदीना, खुश्क धनिया पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च कुटी हुई, नमक और थोड़ा सा चाट मसाला। क्योंकि हम जो है वो बच्चों के हवाले से ये जो है वो रेसिपी तैयार कर रहे हैं तो स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर बड़ों के लिए भी खाना चाह रहे हैं तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम दो टेबल स्पून जो है वो केचप डाल रहे हैं। बहुत ही अच्छा जो है वो इसका टेस्ट, डिफरेंट साइज़ का टेस्ट जो है वो आएगा इस फीलिंग से। तो यहाँ पे हमारी ब्रेड लॉलीपॉप के लिए पोटैटो फिलिंग जो है वो रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे हमने जो ब्रेड क्रम कट करके जो है वो रखे थे, तो एक टेबल स्पून के हिसाब से एक एक बॉल जो है वो हम लेंगे अपनी पोटैटो फिलिंग का। तो यहाँ पे चार ब्रेड के पीसेस जो है उस पर हमने इस तरह बॉल बनाना है पहले, और थोड़ा सा इसको प्रेस करके हम इस तरह टिक्की की शक्ल बना लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे।
चारों को हम इसी तरह टिक्की की शक्ल देकर जो है वो ब्रेड की पीस के ऊपर इस तरह थोड़ा सा प्रेस करेंगे। और यहाँ पे हमने जो है वो साथ में ले लिए हैं आइसक्रीम स्टिक्स, लॉली स्टिक्स। तो वो उनको इस तरह आलू पे रख के थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि अंदर चली जाएँ। और दूसरा एक खाली पीस जो है हमारे पास ब्रेड का, वो इसके ऊपर रख कर हम इस तरह हल्के हाथों से इसको दबाएंगे तो ये इस तरह जुड़ जाएंगे। तो यहाँ तक का स्टेप जो है वो कंप्लीट हो गया है। हमारे पोटैटो ब्रेड लॉलीपॉप्स यहाँ पे तैयार हैं। तो नेक्स्ट में हम यहाँ पे दो टेबलस्पून हमने मैदा लिया है, एक चम्मच हमने पेपरिका पाउडर लिया है और थोड़ा सा नमक डालकर इसको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसकी पतली सी जो है वो हम स्लरी तैयार कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि कोई जो है वो लम्स बाकी ना रहें। थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि हमने पतली सी स्लरी जो है वो इसकी तैयार करनी है, पेस्ट नहीं बनाना। ये इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए। तो यहाँ पे जो हमने अपने ब्रेड लॉलीपॉप हमने तैयार करके रखे हैं वो इस मैदे की स्लरी में इस तरह डिप करेंगे हम। बहुत ज़्यादा डिप नहीं करना, उससे बहुत सौगी हो जाएंगे, फिर फ्राई करने में प्रॉब्लम आती है। फ़ौरन से हमने निकाल लेने हैं और अपने फ्रेश ब्रेड क्रम्स हमने बना के जो रखे हैं इसके बाद इसमें डिप करेंगे। अच्छी तरह ब्रेड क्रम को जो है वो इन ब्रेड पॉप्स पे जो है वो हम कोट करेंगे। माशाल्लाह देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। तो सारों को हम इसी तरह जो है वो कर लेंगे। यहाँ पे ऑयल गर्म हो चुका है, तो बहुत ज़्यादा फुल ऑयल गर्म पे हमने नहीं डालने क्योंकि फ़ौरन से ब्रेड क्रम और ब्रेड जो है वो जलना शुरू हो जाते हैं। तो मीडियम फ्लेम पे हमने इनको जो है वो एक साइड से जब ये फ्राई हो जाएंगे तो दूसरी साइड हमने इनकी टर्न कर देनी है। तो अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक और अच्छी तरह क्रिस्पी होने तक हमने इनको फ्राई करना है। तो यहाँ एक साइड से हो चुके हैं, दूसरी साइड हमने चेंज कर दिया है। तो अब तकरीबन दूसरी साइड से भी अच्छी तरह ये गोल्डन क्रिस्पी हो चुके हैं। बहुत ही प्यारा कलर आया और बहुत ही क्रिस्पी हो चुके हैं। तो सारे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे जी हमारे Bread Potato Lollipops जो है वो तैयार हैं। तो यहाँ पे हम केचप जो है साथ सर्व कर रहे हैं बच्चों के लिए। तो केचप फेवरेट चीज़ होती है, तो आप इसकी जो है वो लुक चेक करें माशाल्लाह, और आवाज़ से आप इसका गेस करें कि कितने क्रिस्पी हैं ये ऊपर से। तो इसे जो है वो हम ट्राई कर रहे हैं केचप के साथ, बहुत ही मज़ा देंगे, बहुत ही क्रिस्पी आपको आवाज़ से लग रहा होगा। आप भी एक दफ़ा ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, बच्चों को लंच बॉक्स में दीजिएगा, मेहमानों को दीजिएगा और अगर रमज़ान है तो इफ़्तार के लिए भी आइडियल रेसिपी है, इफ़्तार पार्टीज़ के लिए ये बहुत अच्छी रहेगी। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।